हेलो स्टूडेंट्स, आज स्टार्ट कर रहे हैं Determinants. ठीक है, मैट्रिक्स का आपका चैप्टर हो चुका है दोस्तों, और जो स्क्वायर मैट्रिक्स है उसी का डिटर्मिनेंट पता किया जाएगा। तो इस चैप्टर में जितने भी मैट्रिक्सेज यूज हो सकते हैं वो सारे के सारे स्क्वायर मैट्रिक्स यूज हो सकते हैं, बाकी कुछ भी नहीं। ठीक है, और ये डिटर्मिनेंट जो है वो दोस्तों आपके एयरफोर्स नेवी के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि ये जो मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट और एप्लीकेशन ऑफ डिटर्मिनेंट है ये सबसे आसान चैप्टर हैं। ये इनका मतलब मटेरियल भी इनमें कम है, बहुत कम टाइम के हैं, और कुछ एक चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है, और यहाँ से डेफिनेटली एक दो क्वेश्चन आते हैं आपको। ठीक है, तो उस हिसाब से इन चैप्टर्स को आपको ढंग से स्टडी करना। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले डिटर्मिनेंट यानी कि सारणिक की डेफिनेशन क्या है, कि सारणिक जो है वो होता क्या है। ठीक है, तो सारणिक जो है दोस्तों वो जो वर्ग आव्यूह होता है, वर्ग आव्यूह क्या होता है, जिसकी कोट पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या क्या हो बराबर। ठीक है, जैसे थ्री बाई थ्री का, टू बाई टू का, ना वन बाई वन का, फोर बाई फोर का, इस तरीके के जो मैट्रिसेज होते हैं उनसे रिलेटेड एक मान होता है। ठीक है, तो डेफिनेशन क्या हो गई कि वर्ग आव्यूह से संबंधित एक वैल्यू होती है और उसकी एक प्रोसीजर होती है निश्चित ज्ञात करने की। ठीक है, तो डेफिनेशन क्या है कि वर्ग आव्यूह से संबंधित एक मान होता है। क्या है? वर्ग आव्यूह से संबंधित एक मान होता है। ज्ञात कैसे करते हैं? जैसे ए ए कोई मैट्रिक्स है सपोज टू थ्री फोर फाइव, तो इसकी डिटर्मिनेंट वैल्यू को कैसे लिखते हैं? डिटर्मिनेंट ऑफ ए ऐसे। ये जो मोड वाला साइन है यहाँ किसको रिप्रेजेंट करता है? डिटर्मिनेंट को। तो इसकी डिटर्मिनेंट वैल्यू आएगी ऐसे टू थ्री फोर और फाइव। ठीक है, तो डेफिनेशन में बस से कुछ ज़्यादा है नहीं, वर्ग आव्यूह से संबंधित एक मान। ओके, अब अपने को ये ज्ञात करना आना चाहिए कि ज्ञात कैसे करते हैं। तो सब पहले देखिए कि इसका साइन सिस्टम क्या होता है। हाँ, अपने यहाँ पे दो बाई दो और तीन बाई तीन के डिटर्मिनेंट ही यूज होंगे, बाकी हायर ऑर्डर के डिटर्मिनेंट अपन यूज नहीं करेंगे, क्योंकि फिर वो जितना ऑर्डर बढ़ता जाता है उसकी कैलकुलेशन उतनी ही बढ़ती जाती है। ठीक है दोस्तों, तो साइन सिस्टम क्या होता है इस डिटर्मिनेंट में? अगर टू बाई टू का डिटर्मिनेंट है तो पहले एलिमेंट को लेते हैं प्लस, दूसरे को लेते हैं माइनस। ये फर्स्ट रो गई, सेकंड रो में फिर ये प्लस माइनस, तो अब माइनस स्टार्ट कर दो, माइनस प्लस।
अगर थ्री बाई थ्री का डिटर्मिनेंट है तो साइन कन्वेंशन कैसे लिखते हैं, प्लस माइनस प्लस, फिर माइनस प्लस माइनस और प्लस माइनस प्लस। इस तरीके से अपन क्या करते हैं, साइन कन्वेंशन को यूज करते हैं टू बाई टू के डिटर्मिनेंट के लिए और ऑर्डर थ्री बाई थ्री के डिटर्मिनेंट के लिए। क्लियर है दोस्तों। अब इसमें होता क्या है कि साइन कन्वेंशन का यूज करते हैं, इसका प्रसार करने में यूज किया जाएगा। प्रसार विधि क्या है, सारणी का मान ज्ञात करने की एक प्रोसीजर होती है। ठीक है दोस्तों, तो आगे आता है एक्सपेंशन ऑफ Determinants. Determinants का एक्सपेंशन कैसे किया जाता है? तो दोस्तों डिटर्मिनेंट का एक्सपेंशन कैसे किया जाता है कि किसी भी पंक्ति या स्तंभ के सापेक्ष उसका प्रसार किया जाता है ना। पंक्ति या स्तंभ के सापेक्ष प्रसार किया जाता है। डिटर्मिनेंट की वैल्यू ज्ञात करने के लिए किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ के सापेक्ष क्या किया जाता है, प्रसार। और ये प्रसार करने का मकसद ये रहेगा कि जो हायर ऑर्डर इन Determinants हैं वो टू बाई टू के डिटर्मिनेंट में बदल जाए। ठीक है, अब जैसे टू बाई टू का डिटर्मिनेंट है, जैसे टू बाई टू का डिटर्मिनेंट है, इसकी डिटर्मिनेंट वैल्यू ज्ञात करनी है ए बी सी डी। तो आपको बेसिकली करना क्या है कि इसके जो डायगोनल एलिमेंट्स है, ये मुख्य डायगोनल हो गया ए डी, इनको आपस में मल्टीप्लाई करो, और ये बचा हुआ डायगोनल हो गया सी डी को मल्टीप्लाई कर दो और इनको घटा दो, तो ये टू बाई टू के डिटर्मिनेंट की वैल्यू जो है वो डायरेक्टली आ जाएगी। तो जब भी हायर ऑर्डर का डिटर्मिनेंट दे रखा होगा तो उसको एक्सपेंड करेंगे, एक्सपेंड करके उसको टू बाई टू में कन्वर्ट करेंगे तो अपना डिटर्मिनेंट वैल्यू आ जाएगी। जैसे थ्री बाई थ्री के डिटर्मिनेंट को कन्वर्ट करना है, जैसे थ्री बाई थ्री के डिटर्मिनेंट को लिखना है A B C D E F G H और आई, ये आपका है थ्री बाई थ्री का डिटर्मिनेंट। अब इसको एक्सपेंड करना है तो किसी भी रो के रेस्पेक्ट में एक्सपेंड कर सकते हो और किसी भी कॉलम के। मैं सपोज फर्स्ट रो के कोरस्पॉन्डिंग एक्सपेंड कर रहा हूं तो फर्स्ट रो के एलिमेंट ऐसे के लिस्ट से लिख दो, फिर दो बाई दो के डिटर्मिनेंट लिखेंगे, दूसरा एलिमेंट लिख दो, फिर दो बाय दो का डिटर्मिनेंट आएगा, फिर तीसरा एलिमेंट लिख दो, फिर दो बाय दो का डिटर्मिनेंट आएगा। अब जो एलिमेंट्स के साइन होते थे वो लगा दो, इसका साइन प्लस होता था तो कोई दिक्कत नहीं, इसका साइन होता है माइनस, इसका साइन होता है प्लस। अब दो बाय दो की ये तीन बाय तीन का जो डिटर्मिनेंट था वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, एक्सपेंशन से दो बाय दो में। ठीक है, अब कैसे करते हैं कि जिस एलिमेंट के रिस्पेक्ट में अपन एक्सपेंड कर रहे हैं उस एलिमेंट की पंक्ति को और कॉलम को एलिमिनेट कर दीजिए, बचा हुआ लिख दीजिए। तो, तो एक के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो इसको ये गया और ये गया, बचा कितना ई एफ एच आई।
फिर बी के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं तो बी के स्तंभ गया, बी की पंक्ति की, तो क्या बचा डी एफ जी आई, तो ये आ गया डी एफ और जी और आई, ठीक है। ऐसे ही सी के रेस्पेक्ट में गया तो ये गया और ये गया, तो क्या बचा डी ई और जी एच। अब ये जो थ्री बाई थ्री का डिटर्मिनेंट था वो किस में कन्वर्ट हो गया, टू बाई टू में। अब टू बाई टू की वैल्यू अपन डायरेक्टली ज्ञात कर सकते हैं। ओके, इस तरीके से डिटर्मिनेंट वैल्यू पता की जाती है। बाकी तो ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ के आए हो तो ज़्यादा यहाँ पे बताने की भी आपको ज़रूरत है नहीं। ओके, तो इसका एक क्वेश्चन करते हैं। जैसे आपको बोला कि ये एक क्वेश्चन है कि इसका मान ज्ञात कीजिए one two three four one zero two one five. अब आप इसका किसी भी पंक्ति या किसी भी स्तंभ के रेस्पेक्ट में एक्सपेंड करोगे तो वैल्यू हमेशा क्या आती है, सेम, है ना, उससे चेंजेज नहीं मिलता। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको फर्स्ट रो के रेस्पेक्ट में एक्सपेंड कर रहा हूँ। तो फर्स्ट रो के एलिमेंट्स कितने हैं, वन, फिर यहाँ टू बाय टू का जाएगा, फिर कितना है टू, यहाँ टू बाय टू का जाएगा, फिर कितना है थ्री, यहाँ three by two by two का जाएगा, ये प्लस, ये माइनस और ये प्लस। अब वन के रेस्पेक्ट में करना है इसके, तो ये गया और ये गया, तो बचा कितना वन जीरो वन फाइव। इस टू के रेस्पेक्ट में करोगे तो कितना बचा, टू के रेस्पेक्ट में करोगे तो कितना बचा फाइव जीरो टू फाइव, और थ्री के रेस्पेक्ट में करोगे तो कितना आएगा फाइव वन टू वन। अब ये टू बाय टू में कन्वर्ट हो गया तो वैल्यू पता कर सकते हो। तो ये आ गया वन, ये आ गया फाइव, इसको इधर गुणा किया तो वन इंटू जीरो जीरो, ये आ गया टू, ये आ गया ट्वेंटी फाइव माइनस जीरो, फिर ये आ गया थ्री, ये आ गया फाइव माइनस टू, तो ये आ गया यहाँ से फाइव, ये आ गया माइनस फिफ्टी और ये तीन तिया नौ, ठीक है। तो अपने पास ये कितना बच गया इकतालीस, ये कितना बचा पैंतालीस, और पैंतालीस में पैंतीस छत्तीस बच गया। ये लीजिए, ये आपकी क्या आ गई डिटर्मिनेंट वैल्यू, ठीक है। अब दोस्तों इस डिटर्मिनेंट को सोल्व करने का एक तरीका और बताता हूँ, क्रेमर रूल से, है ना, सॉरी है ना, एक सीधा सा है, शॉर्टकट टाइप से समझ सकते हो। जैसे आपको दिया one two three four zero one two one five, एक तरीका तो ये था दोस्तों। अब इसकी वैल्यू दूसरे तरीके से करें। अच्छा, ये जो तरीके हैं वो आप न्यूमेरिकल जब वैल्यू जो जी तभी इस्तेमाल कीजिएगा, अदरवाइज तो प्रॉपर्टीज आती है डिटर्मिनेंट की, वो अपन यूज करेंगे, ठीक है। तो आप क्या करो, इसके पहले दो कॉलम आगे लिख दो, ये लीजिए, ठीक है। फिर डायगोनली मल्टीप्लाई कर दो, एक तो प्रिंसिपल डाय जो मुख्य डायगोनल है उसके रिस्पेक्ट में करो तो ये आएगा, इधर गुणा कराते जाओ तो एक गुणा जीरो गुणा पाँच कितना आएगा, जीरो। ऐसे देखो ये अगले बन गए आगे, तो दो गुणा एक दो, दो दूनी चार, जोड़ते जाओ इनको गुणा करा के। फिर ये आ गया तो कितना आ गया, चार तीन बारह गुणा एक बारह, तो ये आ गया इधर से सोलह, ठीक है। अब इधर से करो तो ये आएगा दो गुणा जीरो गुणा तीन तो आएगा जीरो, फिर ये आएगा एक गुणा एक गुणा एक कितना आएगा एक, फिर आएगा दो गुणा चार गुणा पाँच गुणा चार, पाँच हो गया बीस, बीस दूनी चालीस, तो यह आएगा फोर्टी वन। अब जो इधर प्रिंसिपल डायगोनल के रिस्पेक्ट में आए वो कितना आया था सोलह में से उधर वाले घटा दो तो इकतालीस, ये अपना क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो कितना बच गया यहाँ से दोस्तों, चालीस में से सोलह गया तो चौबीस रे एक पच्चीस, तो माइनस का पच्चीस, ये अपना क्या हो गया आंसर। अगर एक्सपेंड करके भी पता करते तो भी यही आंसर आता, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से अपन डिटरमिनेंट का जो बेसिक है वो एक्सपेंड करके सॉल्व करते हैं। ओके, आइए इसमें बेस्ट क्वेश्चन करते हैं अपन। तो सबसे पहले है सारणिक, और क्वेश्चन है कि cos theta minus sine theta और साइन थीटा और कोस थीटा का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों ये कितने बाय कितने का है, टू बाई टू का डिटरमिनेंट है, और टू बाई टू के डिटरमिनेंट की वैल्यू अपन डायरेक्टली ज्ञात कर सकते हैं। कैसे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इनको, तो ये आ जाएगा कोस स्क्वायर थीटा और फिर घटाओगे फिर ये माइनस का साइन स्क्वायर थीटा, तो ये जो वैल्यू है वो बन गई कोस स्क्वायर थीटा और प्लस का साइन स्क्वायर थीटा। अब cos square theta plus sine square theta के दोस्तों कितना होता है वन, तो इस क्वेश्चन का आंसर आ गया वन, ठीक है। डिफिकल्ट कुछ भी नहीं है यहाँ पे। ओके, चलिए आगे चलते हैं। और मैं तो ये कहता हूँ दोस्तों, अगर आपने ट्वेल्थ क्लास वाला पार्ट स्टडी कर रखा है ढंग से तो यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं आती, ठीक है, है ना। ट्वेल्थ में तो आपका डिटरमिनेंट जो है वो बहुत ही अच्छे से भी दे रखा है, ऐसी बात नहीं है, वहाँ बहुत ही अच्छे क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। और अपन को एयरफोर्स में भी उतने अच्छे क्वेश्चनों की भी जरूरत नहीं पड़ती, बहुत ही एक सरफेसली चलता है चीज़, ठीक है। चलिए आगे है, यदि सारणी का मान चार हो, उल्टा पूछ लिया कि सारणी का मान चार हो तो के का मान ज्ञात कीजिए, तो कैसे करोगे दोस्तों, वही क्रॉस मल्टीप्लाई, तो ये आ गया फोर के माइनस सोलह बराबर कितना दे रखा है फोर, तो यहाँ से कितना आ गया फोर के बराबर आ गया ट्वेंटी, सो के की वैल्यू आ गई twenty by four, then you will find five, k is equals to five. ये आपका दोस्तों क्या आ गया आंसर आ गया। ओके, आगे चलें, चलिए आगे चलते हैं।
एक क्वेश्चन और है, के के किस मान के लिए सारणी का मान शून्य होगा। इसकी वैल्यू क्या बोल रहा है आपको कि के के किस मान के लिए इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जीरो। अगेन वही चीज़ है, इसको सोल्व करना है। तो इनको गुणा किया तो ये आ गया माइनस तीन के और ये आ गया माइनस का आठ बराबर जीरो। तो ये आ गया माइनस तीन के बराबर एट, तो यहाँ से के की वैल्यू आ गई माइनस का एट बाई थ्री। तो ये अपना क्या हो गया, आंसर हो गया। ठीक है दोस्तों, आसान है, कर सकते हो। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये डिटर्मिनेंट है x y two four is equals to zero, then find the value of x ratio y. X अनुपात वाई की वैल्यू चाहिए, तो क्या करना है, वही सोल्व कर लीजिए। तो ये कितना आ गया, four x minus two y बराबर कितना देर का है, जीरो। तो यहाँ से फोर एक्स बराबर आ गया टू वाई, अपन को अनुपात चाहिए तो वाई को इधर ले जाओ, फोर को इधर ले जाओ, तो यह आ जाएगा एक्स अपॉन वाई बराबर आ जाएगा टू बाई फोर। तो एक्स अनुपात वाई जो है वो कितना आ गया यहाँ से एक अनुपात दो। ये आपका क्या हो गया आंसर। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कि यदि एक डिटर्मिनेंट आपको दे रखा है two three y x is equals to four और सेकंड है एक्स वाई फोर टू और उसकी वैल्यू आपको सेवन, तो x तथा y का मान ज्ञात कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे दो वेरिएबल है x और y, तो आपको भी पता होगा कि दो वेरिएबल होते हैं तो कितनी इक्वेशंस की जरूरत पड़ती है, टू इक्वेशंस की जरूरत पड़ती है। तो एक इक्वेशन के लिए ये डिटर्मिनेंट आपको दे दिया और एक इक्वेशन के लिए ये डिटर्मिनेंट आपको दे दिया। ठीक है, तो दोनों डिटर्मिनेंट से आप इनकी वैल्यू फोर और सेवन के बराबर कर दीजिए ज्ञात करके, और वहां से आपके पास x और y में दो इक्वेशन बन जाएगी और उन दोनों इक्वेशन में एलिमिनेशन यूज करके आपको x और y का मान प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो इसको सोल्व किया तो ये कितना हो गया यहाँ से two x minus three y is equals to आ गया फोर, ये हो गया इक्वेशन वन। इसको सोल्व किया तो ये आ गया two x minus four y is equals to seven, ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। अब x और y में दो इक्वेशंस आ गई, तो क्या लगा दो दोनों में एलिमिनेशन। तो फर्स्ट में से सेकंड को क्या कर दो सबट्रैक्ट, तो अपने पास क्या थी two x minus three y is equals to था फोर, एक two x minus four y is equals to seven. इनको सबट्रैक्ट किया तो ये माइनस ये माइनस वाला तो प्लस और ये माइनस ये कट गया, ये आ गया minus three y plus four y, तो कितना आ गया यहाँ से y, और फोर माइनस सेवन तो आ गया माइनस का थ्री। अब y की वैल्यू माइनस थ्री किसी एक में पुट कर दीजिए, ये लीजिए इसमें पुट कर दी, तो y की वैल्यू माइनस थ्री पुट की, ये लीजिए, तो ये आ गया यहाँ से x है ना, ये है टू एक्स, ओके। तो ये आ गया टू एक्स, ये आ गया प्लस का ट्वेल्व बराबर आ गया सेवन, तो टू एक्स बराबर आ गया सेवन माइनस ट्वेल्व, तो माइनस का फाइव, ओके। तो यहाँ से x बराबर आ गया माइनस फाइव बाई टू। तो यहाँ पे आपको x की वैल्यू मिलती है माइनस का फाइव बाई टू और y की वैल्यू मिलती है माइनस का थ्री, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके के क्वेश्चन यहाँ से आपके सिंपल सिंपल क्वेश्चन बनाए जाते हैं, ओके। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके पास है कि यदि determinant x minus four, x minus two, x और x minus three is equals to zero, then find the value of x। Similar pattern का क्वेश्चन है। तो अगेन दोस्तों क्या करना आपको, एक्सपेंड करना है इसको, या इसकी वैल्यू पता करनी है। दो बाई दो का एक्सपेंशन डायरेक्ट होता है और उसको किसके बराबर करना है, जीरो के बराबर करना है और सोल्व करना है। तो ये लीजिए, इसको मल्टीप्लाई किया, इसको मल्टीप्लाई किया, तो ये कितना आ गया x माइनस फोर और ये आ गया x माइनस थ्री और इसको मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया x, x minus two equals to zero. अब दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि ये द्विघात समीकरण बन रही है। X के टर्म्स में एक द्विघात समीकरण है और द्विघात समीकरण का हल कैसे करते हैं, बाई फैक्टराइजेशन मेथड, गुणनखंड विधि से, और एक श्रीधराचार्य जिसको अपने हिंदू मेथड भी बोलते हैं, उनसे अपन सोल्व कर सकते हैं। तो पहले इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आ गया एक्स स्क्वायर, ये आ गया माइनस थ्री एक्स, ये आ गया माइनस का फोर एक्स और प्लस का ट्वेल्व। इनको अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का two x is equals to zero. अच्छा, यहां से देखो एक सब बड़ी बात ये हुई कि ये द्विघात दिख तो रहा था, ये माइनस का एक्स स्क्वायर और प्लस का टू एक्स, ये द्विघात दिख तो रहा था लेकिन बन नहीं रहा। क्यों? क्योंकि ये एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर क्या हो गया, कैंसिल। अभी आ गया minus three x minus four x, तो minus seven x minus seven x plus two x, तो माइनस का फाइव एक्स आ गया और ये ट्वेल्व बच गया यहाँ, तो प्लस का ट्वेल्व बराबर जीरो। तो यहाँ से अपने पास x की वैल्यू जो है वो आ जाएगी ट्वेल्व अपॉन फाइव। ये आपका दोस्तों क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे आपको क्वेश्चन दे रखा है कि सारणिक का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है दोस्तों। ये जो डायरेक्ट वाले क्वेश्चन है वो आपके दो बाई दो में ही बनेंगे, ठीक है। बाकी तीन बाई तीन में आएंगे तो अपना प्रॉपर्टी से सोल्व करेंगे, ठीक है। तो इसका मान ज्ञात करना आपको, तो ये लीजिए मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये कितना जाएगा, कोस 80 डिग्री गुणा साइन 10 डिग्री, फिर माइनस, ये कितना है माइनस का कोस 10 डिग्री और साइन 80 डिग्री।
अब ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ये फॉर्मूला बन गया cos 80 degree minus sine 10 degree, और फिर आ जाएगा प्लस का साइन 80 डिग्री और कोस ऑफ 10 डिग्री। ओके, अब ये तो आपको दिख ही रहा होगा पूरा का पूरा क्या है, फॉर्मूला है किसका, कोस एक्स माइनस वाई। क्या होता है cos x cos y, cos x sorry ये किसका फॉर्मूला है, साइन एक्स प्लस वाई का। देखो cos x sine y sine x cos y है ना, तो ये हो जाएगा साइन, ये बन जाएगा 80 प्लस 10, तो ये कितना हो गया साइन 90 डिग्री। और दोस्तों आपको पता है साइन 90 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है। ठीक है, कर सकते हो हाँ या ना। चलिए आगे चलें थोड़ा सा, चलिए आगे सिमिलर पैटर्न का क्वेश्चन तो कैसे करोगे, वही ये लीजिए, तो ये आ गया कोस 50 और cos 10 degree minus sine 50 और साइन 10 डिग्री। उसमें तो अब बना था साइन एक्स प्लस वाई का, इसमें देखो किसका बन रहा है cos x cos y minus sine x sine y, ये किसका होता है कोस एक्स प्लस वाई का, तो ये बन गया कोस 50 प्लस 10, तो दोस्तों ये बन गया कोस ऑफ 60 और कोस 60 की वैल्यू कितनी होती है 1/2। ये आपका यहाँ पर इसका फाइनल आंसर आता है। ओके, चलिए आगे है थ्री बाई थ्री का डिटरमिनेंट आ गया। ठीक है, अब थ्री बाई थ्री का अभी तो अपन ने प्रॉपर्टीज स्टडी की नहीं है, तो अपन तो एक्सपेंशन से ही सॉल्व करेंगे। तो थ्री बाई थ्री का सॉल्व करोगे तो एक्सपेंड करोगे तो किसी भी रो के रेस्पेक्ट में एक्सपेंड कर सकते हो, किसी भी कॉलम के रेस्पेक्ट में एक्सपेंड कर सकते हो। मैं यहाँ पे रो वन के रेस्पेक्ट में एक्सपेंड कर रहा हूँ, किसके रेस्पेक्ट में, रो वन के रेस्पेक्ट में। ठीक है, तो क्या एलिमेंट वन है, फिर कितना है के, ये किसका लिखोगे माइनस का, और फिर है थ्री, ये लीजिए। तो अब वन के रेस्पेक्ट में किया तो वन वाली पंक्ति की वन वाले स्तंभ गया तो कितना बचा यहाँ से के माइनस टू और थ्री माइनस वन। फिर इस के के रेस्पेक्ट में किया तो ये गया और ये गया तो बचा कितना three minus two, two minus one, three minus two और टू माइनस वन। ओके, फिर इस थ्री के रेस्पेक्ट में गया तो ये गया और ये गया तो बचा कितना थ्री के और टू और थ्री। अब इसको सोल्व कर लीजिए, तो यहाँ से आ गया वन इंटू ये आ जाएगा माइनस का के और माइनस माइनस प्लस सिक्स, ये माइनस के है सॉरी बचा हुआ है तो ये आ गया माइनस थ्री और ये माइनस फोर आएगा, लेकिन सब्ट्रैक्ट करोगे तो प्लस का फोर हो जाएगा, ये थ्री है तो यहाँ से आ गया नाइन माइनस टू के। अब सोल्व कर लीजिए तो ये आ गया माइनस के, ये आ जाएगा प्लस का सिक्स, ये यहाँ पे आ गया वन बच गया तो ये आ गया के, और यहाँ पे बच गया तीन गुणा नौ सत्ताईस माइनस सिक्स के। ठीक है, अब सोल्व कर लीजिए, ये आ गया माइनस का एट के और ये आ गया अपने पास थर्टी थ्री।
ठीक है, और ये इसकी वैल्यू किसके बराबर दे रखी है दोस्तों, जीरो के बराबर दे रखी है आपको, ये लीजिए। ठीक है, तो यहाँ से के की वैल्यू कितनी आ गई, तैतीस बटा आठ, ये आपका क्या आ गया आंसर। तो यहाँ पे क्या है, इनमें से कोई नहीं, एक्सपेंड किया है, आप भी कर सकते हो, है ना, और देख सकते हो मिस्टेक हुई है नहीं हुई है ना, कई बार मिस्टेक भी हो जाती है तो आपको थोड़ा सा टेक केयर करना। ओके, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है कि minus x plus one zero one minus x one और जीरो वन माइनस एक्स बराबर जीरो हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। अगेन क्या करें, एक्सपेंड करें, तो ये लीजिए यहाँ से आ गया माइनस एक्स, फिर आएगा माइनस वन, फिर आएगा जीरो। अच्छा जीरो के मल्टीप्लाई में तो जो भी आएगा वो क्या बन जाएगा, जीरो। अब माइनस एक्स के रेस्पेक्ट में गया तो ये गया तो ये बचा minus x one one minus x, one के रेस्पेक्ट में गया तो one one zero minus x, और जीरो के रेस्पेक्ट में गया तो वन माइनस एक्स और जीरो और वन बचा। लेकिन ये वाला पार्ट तो डायरेक्टली किस पे जा रहा है, जीरो पे जा रहा है। ये तो जीरो पे गया क्योंकि जीरो से मल्टीप्लाई हो रहा है। इनको सोल्व कर लीजिए तो ये आ गया माइनस एक्स, ये कितना जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये आ गया माइनस वन, ये आ गया माइनस का एक्स और माइनस जीरो बराबर जीरो। ठीक है, ये आ जाएगा यहाँ से माइनस का एक्स क्यूब, ये आ गया माइनस का x, sorry minus minus plus, और ये आ गया प्लस का एक्स बराबर जीरो। तो यहाँ से एक्स कॉमन लिया दोस्तों, तो ये यहाँ से बचा टू और यहाँ से बचा माइनस का एक्स स्क्वायर बराबर जीरो। ठीक है, तो यहाँ से x की वैल्यू एक तो हो रही है जीरो और एक हो रही है एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ रही है दो, तो x की वैल्यू आ रही है प्लस माइनस अंडर रूट दो। ठीक है, तो यहाँ से तीन वैल्यूज आ रही है, एक तो आ रही है जीरो और एक आ रही है प्लस माइनस अंडर रूट दो। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन हो गया, बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो गया। ओके, चलिए आगे चलते हैं। आगे है वन वन वन, उधर भी one one one, omega square, omega omega और ओमेगा स्क्वायर। यहाँ पे लिख सकते हो जहां इसका मान पूछा है, जहां ओमेगा इकाई का घनमूल है, क्या है, इकाई का घनमूल। तो यहाँ पे आपको ओमेगा की कुछ प्रॉपर्टीज है वो याद रहनी है ना। तो आपको एक पता होना चाहिए कि one plus omega plus omega square, इकाई के घनमूल लेते हैं, एक तो वन होता है, एक को ओमेगा लिखते हैं, एक को ओमेगा स्क्वायर लिखते हैं। तो इकाई के घनमूलों का योग होता है दोस्तों जीरो, और इनका गुणनफल करोगे तो ओमेगा क्यूब आएगा, ओमेगा क्यूब की वैल्यू होती है वन। अच्छा, ओमेगा की जो पावर है वो थ्री का मल्टीपल है तो आती है वन, थ्री के मल्टीपल से वन ज़्यादा आती है तो होती है ओमेगा, और थ्री के मल्टीपल से टू ज़्यादा आती है तो बनती है ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, और ओमेगा की दोस्तों वैल्यू होती है minus one plus under root three iota by two, और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू दोस्तों लेते हैं minus one minus under root three iota और डिवाइड बाई टू।
ये कुछ एक चीज़ें हैं जो इकाई के घनमूल से आपको याद रखनी है। तो अपने को तो काम क्या करना है, वही एक्सपेंड करके सोल्व करना है। तो ये लीजिए आया वन, फिर माइनस वन और फिर प्लस वन, इसकी वैल्यू चाहिए। तो वन के रिस्पेक्ट में गया तो ये बचा omega square omega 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 square, इसके रिस्पेक्ट में गया तो one omega one omega square, और इसके रिस्पेक्ट में लिखा तो वन ओमेगा स्क्वायर और वन और ओमेगा। ठीक है, सोल्व कर लीजिए इसको, क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया one omega four minus omega square, ये आ गया ओमेगा स्क्वायर माइनस ओमेगा, और ये आ गया ओमेगा माइनस ओमेगा स्क्वायर। ठीक है, अब दोस्तों अभी बताया कि तीन के मल्टीपल से एक ज़्यादा तो वैल्यू कितनी आती है, ओमेगा। तो ये तीन के मल्टीपल से एक ज़्यादा ओम चार है ना, तीन प्लस एक है ना, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी ओमेगा, ये आ गया ओमेगा स्क्वायर, ये आ गया माइनस का ओमेगा स्क्वायर प्लस का ओमेगा, ये ओमेगा माइनस ओमेगा स्क्वायर। तो यहाँ से हो गया थ्री ओमेगा हो गया और माइनस का थ्री ओमेगा स्क्वायर हो गया। अब थ्री कॉमन ले लीजिए, अब ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू पुट कर दीजिए। तो ओमेगा की वैल्यू है minus one plus under root three iota by two, और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू है minus one minus under root three iota by two, ये लीजिए, और दोनों का क्या है, सब्ट्रैक्शन है। अब सोल्व करोगे टू आ रहा लघुत्तम, माइनस वन प्लस वन, यहाँ माइनस वन, ये प्लस वन कट चला जाएगा, ये अंडर रूट थ्री आयोटा और ये माइनस माइनस प्लस, तो टू अंडर रूट थ्री आयोटा आ जाएगा। तो ये जो है वो बन गया थ्री और three, sorry two under root है ना, तो सोल्व करने पे आ गया थ्री और ये आ गया two under root three iota by two, two से टू कट गया तो ये आ गया three under root three iota, ये आपका क्या आ गया answer, three under root three iota. ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से टू बाई टू और थ्री बाई थ्री के Determinants को एक्सपेंड करके आपके इस पैटर्न के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, अब इसके अंदर कैलकुलेशन अगर कहीं ज़्यादा है तो उस क्वेश्चन को अपन बाय एक्सपेंशन से प्रीफर नहीं करते, उसको अपन इसकी डिटरमिनेंट की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, उन प्रॉपर्टीज़ को यूज करते हुए अपन क्या करते हैं, सोल्व करते हैं। ओके दोस्तों, तो ये था दोस्तों अपना आज का लेक्चर। अब जो लेक्चर सेकंड आएगा उसके अंदर आपको बताऊंगा कि डिटरमिनेंट की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं और उनसे किस तरीके के क्वेश्चन डेवलप होते हैं। ओके।